नमस्कार स्वागत आपका क्रिकट के स्री मैं मैं हूँ आपके साथ प्रविन याद हूँ विमेंस प्रीमेर लीग में आज दो मुकाबले खेले जाएंगे जिसमें शाम का मुकाबला पॉइंट्स टेबल की टॉप टू टीमों के बीच खेला जाएगा मुंबई ने अभी तक अपने 6 मैच में से 5 मैच जीत कर 10 अंग के साथ टॉप पर बनी हुई है अगर आज का मैच हर्मन प्रीत कौर की टीम जीच जाती है तो उसके 12 अंग हो जाएंगे और वो सीधा फाइनल में जगा बना लेगा वहीं डेली कैपिटल्स ने अपने 6 मैच में से 4 में जीत हासिल की है और उसके अभी 8 अंग है ऐसे में अगर वो अपने बचे दोनों मुकाबले जीत जाती है तो वो भी सीधा फाइनल में पहुंच सकती है आज का मैच डिवाई पार्टिल स्टेडियम में खेला जाएगा टूनामेंट अपने अंति पड़ाओं की तरफ है और केवल दो गराउंड होने के कारण पिछ अब धिरे-धिरे स्लो हो रही है इन पिछों पर अब स्पीन के इंदबाजी को ज्यादा मदद मिल रही है पिछ स्लो होने कारण अब मैचों में स्कोर भी कम बनता वा दिखाई मुंबई की तरफ से बैटिंग में टॉप ओडर को ही रन बनाने होंगे क्योंकि यूपी के सामने मुंबई के टॉप ओडर के जल्दी आउट होने के बाद मिडल ओडर में किसी ने रन नहीं बनाये थे ऐसे में आज फिर से यास्तिका भाटिया हैली मेथ्यूज हर्बन पृत कौर को रन बनाने होंगे वहीं गेंद बाजी में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाली साइका इशाक से एक बर फिर से अच्छे परदेशन की उमीद होगी वहीं जी वांग और हैली मेथ्यूज ने भी अभी तक उनका अच्छा साथ दिया है दिल्ली की बात करें तो बल्ले बाजी में कप्तान मैगलैनीन और शिफाली वर्मा पर बड़ा इसकोर बनाने की जिम्मेदारी होगी मिडल ओर्डर में जैमीमा रोडरिक्स ने अभी तक अच्छा परदेशन किया है वहीं जरूरत पढ़ने पर एलिस कैपसी और मारी जान कैप ने अच्छी पारियां के लिए गिंदबाजी में तारा नौरिस और जैस जॉनेसन से विक्तो की उमीद होगी तो अब देखना होगा आज का ये मुकावला कौन जीत कर फाइनल में अपनी जगह पकी करता है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही क्रिक्ट से जुड़ी और वे खबरों के लिए देखते रहे है क्रिक्ट की स्री धन्यवाद